जीवन का एक महत्वपूर्ण कालखंड मैंने आदिवासियों के बीच में बिताया है। जीवन का एक महत्वपूर्ण कालखंड मैंने आदिवासियों के बीच में बिताया है। झूठ बोलो, बार बार झूठ बोलो।
दोस्तों, प्रधानमंत्री मोदी ने कहा कि उन्होंने अपने जीवन का महत्वपूर्ण कालखंड आदिवासियों के बीच में बिताया है और साथ ही साथ आदिवासियों की वेशभूषा में तस्वीरें भी खिंचवाई जो इस वक्त सोशल मीडिया पर खूब वायरल हो रही हैं। लोग इस पर अपनी प्रतिक्रियाएं भी दे रहे हैं, लेकिन आदिवासियों से मोदी के पुराने रिश्ते की इस बात पर लोग आश्चर्यचकित इसलिए नहीं हैं कि अक्सर मोदी जी जहां जिस सभा को संबोधित करते हैं वहां उस सभा में मौजूद मेजॉरिटी से उनका पुराना नाता जरूर निकल आता है। हाल ही में बांग्लादेश में एक संबोधन में मोदी जी ने कहा था कि उन्होंने बांग्लादेश की आज़ादी में हिस्सा लिया था, जिससे बांग्लादेश से भी उनका पुराना रिश्ता निकल आया था। फिर मोदी जी ही कभी कहते हैं कि ट्रेन पर अखबार भी बेच चुके हैं और चाय के तो बड़े प्रोफेशनल विक्रेता रहे हैं, जिससे चाय और अखबार बेचने वाले लोगों से भी उनका गहरा नाता है। ऐसे ही भगवान बिरसा मुंडा के जन्म दिवस को जनजातीय गौरव दिवस के रूप में निर्धारित कर आदिवासियों को संबोधित करते हुए मोदी जी ने कहा कि जीवन का महत्वपूर्ण कालखंड मैंने आदिवासियों के साथ गुजारा है। तो सवाल आता है कि बचपन में चाय और अखबार ट्रेन पर बेचने वाले मोदी जी आदिवासियों के बीच कौन से कालखंड में रहे होंगे? मोदी जी के द्वारा आदिवासियों के बीच बिताया जाने वाला वह महत्वपूर्ण कालखंड आखिर किस समय में रहा होगा? एक ट्विटर यूजर बेबाक पत्रकार लिखते हैं, ये आदमी भी वाकई इससे कुछ बचा नहीं है, किसी दिन ये न कह दे कि मैं भगवान के साथ भी कुछ समय बिताकर यहाँ प्रकट हुआ हूँ। एक और ट्विटर यूजर डी इंडिया लिखते हैं, फैंसी ड्रेस प्रतियोगिता से मेरा बचपन का नाता है, इस जीवन का लगभग सारा कालखंड इसी काम में व्यतीत हो रहा है। कई बार तो एक दिन में चार पांच ड्रेस बदलना पड़ता है। संजय आनंद लिखते हैं, ऐसा लगता है जैसे हमारे साहेब रामायण महाभारत इत्यादि काल से विचरण करते हुए कलयुग में भारत का सिरोधार्य करने के लिए अवतरित हुए हैं। आगे 500 साल तक यूं ही विचरण भ्रमण करते हुए पृथ्वी लोक का नाम बदलकर स्वर्ग लोक रखते हुए पुनः स्वयं को देवराज इंद्र न घोषित कर दें। प्रधानमंत्री मोदी पर तंज कसते हुए एक ट्विटर यूजर जी कुमार लिखते हैं, मैं बचपन से ही आदिवासी था, नेहरू जी की गलती से अमेरिका गया, नाले से गैस निकालना सिखाया, बांग्लादेश की लड़ाई, फिर हिमालय, बीच में गुजरात के रेलवे स्टेशन पर चाय भी बेचा, नेहरू जी ने तारीफ भी की थी, फिर बिहार, बीच में इटली भी गया था, फिर 35 साल तक भिक्षा मांगी, अब तुम्हारे सामने हूँ मित्रों। दोस्तों, आदिवासियों की सभा को संबोधित करते हुए प्रधानमंत्री मोदी का ये बयान, इस विषय पर आप क्या सोचते हैं, हमें अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें और साथ ही साथ हमें ये भी बताएं कि उनके इस आदिवासी वेशभूषा को ट्रोल करना कितना सही है। अपनी राय हमें इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में ज़रूर दें। धन्यवाद।
एक लाइक सच्ची पत्रकारिता के लिए और ज़्यादा प्रोत्साहित करता है, इसलिए वीडियो को लाइक जरूर करें।